मेश राश्री वाले सभी जातक जातिकाएं थोड़ा ध्यान से सुनें बहुत दिनों से जो आपकी जिद्गी में उथल पुथल चल रही थी कुछ अच्छा कुछ बुरा चल रहा था लेकिन समझ नहीं आ रहा था कि अच्छा कब होगा बहुत दिनों से परशान थे बहुत दिनों से कुछ खर्चे जाधा हो रहे थे बहुत दिनों से जो इंकम थी ना वो भी अच्छी नहीं हो रही थी थोड़ी परशानी का वक्त बिता रहे थे क्या ये परशानी अब समाप्त होने का वक्त आ गया है क्या होली की आग में आपके सभी कष्ट जल गए आपकी सभी परशानियों का अंत हो गया होली की आग में होली का दहन में क्या आप सारे परशानियों को जला कर एक नई जिस्भी को जीने वाले हैं आने वाले वक्त में, यही मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में हैं जैसे ही हैं दोजार तेज शुरूर हुआ सुनने में आया बंजा आने वाला है पैसा आने और भला भलाए घोडा आने वालाय घूरा है अमरीका जाने वाले हैं लंदन जाने वाले खुब पईसा कमाएंगे देश विदेश सुनने में बड़ा अच्छा लगा लेकिन मिला नहीं नहीं जिनको मिल गया वो चुप चाप बैठे जिनको नहीं मिला वो परशान हो रहे हैं कब मिलेगा कब मिलेगा कब मिलेगा बताओ तो मेश राशी वालों आपके लिए एक अच्छी खबर लेकर आया नवशकार दोस्तों मैस्ट लॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी मेश राशी के दर्श को आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन के बटन को दमाएं फेस्बूक और इ देता है शुकर खुशियां देता है शुकर शुकर आपके चेहरी की मुस्कुराहत है, शुकर शुकर एक ऐसी चीजि ऐसा ग्रेह है जिसका मज्बूत होता अना उसके आसी पास खुशियां घोंती हैं जैसे एक खूबसूरत इसत्री के पीछे सौ लोग दिवाने होते हैं वैसे ही शुक्र भी एक खुर्सूरत ग्रह है जिसके आगे पीछे बाकी सब ग्रह गुमते हैं तो अब आपके लिए ये शुक्र का परिवर्टन क्या लेकर आने वाला है आपकी राश्री के लिए शुक्र क्या करने वाले हैं तो ध्यान से इस गोचर कुल्ली को देखिए आपकी राश्री के लिए शुक्र देव जो है वो दितिय भाव और सब्तम भाव के स्वामी हैं जैसा कि आप इस गोचर कुल्ली में देख रहे हैं दितिय भाव किस चीज का है ? वाणी का, कुटुम्ब का, परिवार का, और जमाधन का, यानि जो आप कमाते हैं, उसमें से जो बचाते हैं उसका सब्तम हाऊस किस चिस चीज़ का है? सब्तम हाऊस है वहवाहीजीवन का पती-पत्नी की पार्णर्शिप का, वहपारीयों की पार्णर्शिप का, परिवार का अब second house यानि की जैसा कि आप गोचर कुनली में देख रहे हैं इसका स्वामी क्या हुआ शुक्र और सब्तम हाउस का स्वामी की हुआ शुक्र अब यहां पर एक connection और जोड़ता है सब्तम हाउस जो है उसका स्वामी शुक्र है लेकि सब्तम हाउस में शन्य देव अपनी उच्छ राशी में होते हैं और वर्तमान इस्तिती में अगर आप देखें, तो शुक्र देव जो है अपनी उच्छ राशी मीन से निकलकर लग्व में जा रहे हैं, यानि मेश राशी में, शुक्र बैठ गए लग्व में, जैसा कि आप ते अभी देखा गोचर कुणली में, अब शुक्र की सात्वी द्र राशी है, तुला राशी, तुला राशी में शनी उच्छ के होते हैं, और वर्तमान में अगर आप देखें, तो शनी जो है, आपके ग्यारवे घर में बैटे हुए हैं, जो की उदित हैं, उदित कब मतलब पहले अस थे, अभी उदित हो गए हैं छे मार्स से, तो यहां पर कहीं न कहीं, आपके लिए कुछ विशीष इस्तिया बनती हैं लाब की, तो शनी जो हैं लाब इस थाम में बैठे हैं, लेकि शनी आपके लिए कर्म के भी स्वामी हैं, यानि नौकरी पेशा जो भी आप काम धन्दा करते हैं, पैसा तो उसी से आये जादा, नौकरी पेशे से, और यहां पर शुक्र का जो परिवरतन हैं, वो आपके लग्ण में हो रहा है, मेश राशी में, और सेकेंड और सप्तम के स्वामी हैं शुक्र, तो अब आपका भाग के जो है, वो असली में चमकेगा, बारह तारिक से आपकी किस्पन्स में बदलाव आएगा, योग कार ग्रह का मजबूत होना, उदित होना आपके लिए, यानि शनी का उदित होना भी यहां पर लाबकारी देगा, तो शनी भी आपको अच्छे परिणाम देने वाले हैं, और शनी शुक्र की परम मित्रता है, इसका भी आपको रिजट मिलेगा, आपकी समस्याओं का यहां पर अंत है, आपकी समस्याओं का यहां पर अंत होना बारा मार्श से शुरू हो जाएगा, पूर्ण रूप से, महीने भरसे जो आप सुन रहे थे, कि भाग युदय होने वाला है, वो भाग युदय वास्तों में अब होना शुरू होगा, अब आपकी आँखे जो है न, वो सु आपको प्राप्त होगा, अगर आप फिल्मी दुनिया से जुड़े हैं, शोशल मीडिया से जुड़े हैं, छोटे बड़े परदे से जुड़े हैं, पत्रकारिक्ता से जुड़े हैं, तो आपका यहां पर लाब होने वाला है, होटल इंदस्ती से जुड़े हैं, काम है जो सरीय वगेरा जो होते हैं ऐसे प्लाइवुट्स वगेरा काम है जो जिसे चीजे सजाई जाती है रंगों का काम है पेंट वगेरा इन सब में आपको लाब होने वाला है यहां पर लाब की इस्तिती बनने वाली है तो आपके लिए कहीं ना कहीं इस्तिती अब बहुत बहतर होने वाली है अब यहां पर एक और चीज आती है वो चीज आती है कि राहू भी बैठे हुए है शुक्र के साथ में यहां पर दोसी चीज आती है कि राहू भी बैठे हुए है शुक्र के साथ में तो राहू और शुक्र की भी आपस भी अच्छी मुतरता है तो इस समय मे आपको थोड़ा सा ख्याल लखना होगा, तो कि गाहु जो है, वो आपको थोड़ा सा चंचल बना सकते हैं, ध्रमित कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं आपको उपाय बता दूगा, तो अब आपकी आँखे जो सुंदर सपने देश नहीं थी, वो सपने अब आपके पूरे होने वाले हैं, अब आपके हर काम की तारीफ होने वाली है, विप्रीत लिंक के परती आपकी प्रशंशा बढ़ेगी, लोग आपकी तारीफ करेंगे, जहां जाएंगे वहां पर आपको अच्छा मान सम्मान मिलेगा, आपकी काम वैपार में इच्चत मिलेगी, शांदार होगा, आपको वा रहे हैं तो शादी के योग बनेंगे, आप अपनी उम्र के लोगों में लोग प्री हो जाएंगे, जहां जाएंगे वहां निता बन जाएंगे, संगीत प्रेमी होंगे, अच्छे कपलों के वैपारी होंगे, मॉडलिंग करते हैं या फिल्मी दुनिया से जुड बना सकते हैं, आपको जो पिछले दिव में आपने जो काम शुरू किये थे उनका आपको प्रॉफिट हो सकता है, उससे आपको लाव हो सकता है, अब आप धन कमाएंगे भी धन जमा भी कर पाएंगे, आप लगजरी चीजे खरीदेंगे, बहुत साई चीजे खरीदेंगे, आपका पैसा खर्च होगा शुब कामों में, लेकिन राहू भी शुकर के साथ बैठे हों में, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, कई बार वेक्ती उन चीजों की भी खईदारी कर लेता है, या उन चीजों में भी पैसा खर्च कर देता है, जो उसे चाहिए नहीं होता है, जल्दभाजी, बिना सोजे समझे, खर्च मत करिएगा, दूसरा शुकर के साथ राहू बैठेगा, तो बुद्धी को थोड़ा सा तो भ्रमित करता ही है, और ध्यान से देखें, तो शनी की विद्रस्टी पढ़ रही है राहू पे, तो थोड़ी सी मानसिक चिंताएं, किस व तो यहां पर थोड़ा सा आपका जो लाब है, आपका जो प्रॉफिट है, जो आपकी इंकम है, उसको सही जगह पर खर्च करिए, गलत जगह पर खर्च करने की आपकी इच्छा जागरित हो सकती है, कोई गलत सलाह दे सकता है, या यहां पर आप दूसरा काम क्या करेंगे, क पती-पत्नी के बीच में लड़ाई हो जाएं। समझे हैं। पती-पत्नी के बीच में मदभेद हो जाएं। इससे भी आप वो बचना होगा। या एक चीज और भी हो सकती है कि आप कमाएं और आपके घर का कोई सदसे उड़ा दे पैसा तो यहां पर थोड़ा सापको कंट्रोल करना होगा। आप अपनी परस्टाल्टी को मजबूत करेंगे। सिंगल हैं तो डबल होंगे। यानि की शादी के योग बनेंगे। कई बार यहां पर इनसान अपने को खुबसूरत बनाने के लिए जिम वगेरा जॉइन कर लेता है। अभी तो नया नया जोश चड़ा है जिम जॉइन क इस तरीके के खर्चे भी आपके हो सकते हैं। शौक शौक में आप अपनी ज़रूत से ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं। यहां शौक जो है उसपे थोड़ा सा कंट्रोल आपको करना पड़ेगा। अब माली किसी की शादी हो रही है, शादी तै हो रही है, तो जरूत से बैंड बाज़े पर खर्च करते हैं, लगजरी शादी करते हैं, यह में पैसे हैं, सौर और एक सो बीस रूपर खर्च करते हैं। दिखावे की दुनिया में भी आप जा सकते हैं। तो भाग गयते हो रहा हैं, लेकिन कहीं न कहीं कंट्रोल भी करना है, थोड़ा सा आपने प्रॉफिट को बचाने के लिए सही प्लैनिंग्स आपको बनानी पड़ेंगी। अगर राहु की बात करें तो राहु भी लगव में बैठकर अप प्रत्याशित रूप से धन देता है, यह आपको इतना धन मिलेगा इतना धन मिलेगा जिसको आप संभाल नहीं खर्चे भी इतने हो जाते हैं कि आप उसको भी संभाल नहीं बाते हैं, तो धन आने के रास्ते को तो संभालिये, बिल्कुल बस संभालिये, धन आता जाये, धन जाने के रास्तों को संभालने की जरूत है। वैवाही जीवर में थोड़ा सा मत्भेद कई बार यहां पर रा आप खूब कमाएंगे, खर्चा भी करेंगे, अमीर ससुलाल में शादी तैह हो सकती है, आप इस समय सच्छे आशिक बन सकते हैं, आपके दिवारा किये के कामों को देज दुनिया में दुनिया देखेंगी, बेरोजगारी खत्म होगी, लगजी लाइफ शुरू होगी, काम प समय परशानियों का अंत करेगा, हनमाण जी की उपासना से शनी की जो तीसी दस्ती लाहू पर पढ रही है, शुकर पर पढ रही है, वो छत्म होगी, और उसके अश्यप्रभाव खत्म होगे और आप का दिमाग भ्रमित नहीं होगा, हनमान जी की उपासना लाप देगी शन पर हम मित्र है, राहु भी मित्र है, शनी के, सब मित्र हैं, शुक्र भी मित्र है, राहु भी मित्र है, शनी भी मित्र है, तो मित्र मित्र एक दूसरे का जाधा बिगारते नहीं है, उन्नियस भी सो जाता है, आप बड़े आदमी बनने वाले हैं, अपने चरितर को मश्रूत र पुछ लोग घूमने फिदने जा सकते हैंगी ट्रेवल उनका हो सकता है काम के सिलसले में भी घूमने फिदने के सिलसले में भी शालिनी के शुक जो इच्छाएं कम हो रही थी कई पती पत्मी ऐसे थे जिनकी रोमेंटिक भावना मर गई थी वो अप्रसे जाग उठेंगी शुक्र हैं तो कोई कम नहीं है शुक्र आपके लिए बहतर परिणाम लेकर आ रहे हैं शुक्र रहे क्या है शुक्र प्रेम है और शुक्र को बहतर करने का उपाय है पत्नी से प्रेम या पती से नगिए गरह की साफसवाई मालकश्मी की अर अर Though को बढ़िया करने का उपाय क्या है गडलेशी वंदना औरर श्रणीदेव जो प्रौफिति के our क Q में है उनको और अच्छा कर्णा है और उनके साथ में उनकी आने वाली तारीखों में वक्त शानदार आने वाला है। आप मार्श अप्रेयल के महीने में बहतर परिणाम पाने वाले हैं। एक लग्जरी जीवन की शुरुआत हो रही है। लेकिन कुछ सावधानियों के साथ में। क्योंकि देखिए इस समय में शुक्र जो है जो मंगल क बना कर रखना होगा। राहू और शुक्र एक साथ बैठेंगे। राहू को काम है बुद्धी को भ्रामित करना। खर्चे करा देना। बिना सोचे समझे चीजे करवा देना। जबान से कुछ भी उल्टा सीधा निकलवा देना। इस सबसे आपको बचना होगा। तो यहां दिनों में मेश राशी वालों। हरियों नमस्कात।